Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. Start करते हैं आज की क्लास को। हिंदी का सेगमेंट चल रहा है और हिंदी विषय में हमारे चल रहे हैं अभी vilom shabd। कल हमने कुछ क्लासेस देखी थी, कल <clears throat> कल भी हमने कुछ क्वेश्चन देखे थे, ओके। और आज vilom shabd की बारी है। अभी vilom shabd की ये तीसरी क्लास है, इसके पहले के लेक्चर भी अपलोड किए जा चुके हैं। स्क्रीन प्रेजेंट करी जा रही है आपके सामने और चलिए तो फिर क्लास की स्टार्ट करते हैं मित्रों। ये देखिए, ये रही आपके सामने स्क्रीन। और सबसे पहले टेस्ट लेने के पहले कुछ क्वेश्चंस देखेंगे, उनके vilom shabd जो कॉमन जो आ चुके हैं एग्जाम में उनके vilom shabd पढ़ेंगे। तो सबसे पहला शब्द है आपके सामने अल्प। अल्प का vilom shabd है अधिक, अनुकूल का प्रतिकूल, अनुरक्ति का विरक्ति, अनुराग का विराग, अर्पित का ग्रहीत। ये देखिए, अर्पित का जो vilom shabd होता है ग्रहीत होता है, ये आता नहीं बच्चों से, ये इंपॉर्टेंट है। अर्पित का vilom shabd जो है वो ग्रहीत है। अल्पज्ञ का बहुज्ञ, अधम का उत्तम, अर्जन का वर्जन, अर्जन का vilom shabd वर्जन। देखिए अर्जन, अर्जित करना मतलब प्राप्त करना, ओके, और वर्जन, अर्जन का वर्जन। अनागत का विगत, अनागत का विगत, ओके। अन, अनभिज्ञ का अभिज्ञ का अनभिज्ञ, अभिज्ञ का अन, अनभिज्ञ, ठीक है ना। अग्र का पश्च, अनुग्रह का कोप होता है, अनुग्रह का कोप इंपॉर्टेंट है, अनुग्रह का कोप, ठीक है। देन अतल का वितल, ये भी इंपॉर्टेंट है, अतल का वितल। अमर का नश्वर, अर्पण का ग्रहण, अर्पण का ग्रहण, अर्पण मतलब देना और ग्रहण मतलब लेना। अनध्याय का अध्याय, अनध्याय का अध्याय। अल्पायु का दीर्घायु, आकुंचन का विस्तारण, आकुंचन का विस्तारण या प्रसार, अपमान का सम्मान, अग्रज का अनुज, अवनति का उन्नति, अनुलोम का होता है विलोम। ये देखिए अनुलोम का यहाँ पर vilom shabd ही विलोम दिया गया है, अनुलोम का विलोम, जबकि एक जगह अनुलोम का अवलोम दिया गया था, तो अनुलोम का विलोम ध्यान रखिएगा। अवर का प्रवर, अवर का प्रवर, तो अवर का प्रवर भी इंपॉर्टेंट है। अनंगीकार का अंगीकार, अंगीकार मतलब उसको ग्रहण कर लेना, आत्मसात कर लेना, और अनंगीकार मतलब निकाल देना, ठीक है। तो कुछ यहाँ पर अच्छे आपको शब्द यहाँ पर ज़रूर देखने को मिले हैं, जैसे कि जो हम लोग को पता नहीं रहते हैं, यदि उनको क्वेश्चन को देखा जाए कि जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट शब्द हमको यहाँ पर मिल गए हैं जानने के लिए, तो वो कौन-कौन से, मैं एक बार फिर बता देना चाहूँगा कि जैसे अनुराग का विराग, जनरली ये आता है एग्जाम में, अनुराग का विराग, अर्पित का ग्रहीत, ओके, अत अल्पज्ञ का बहुज्ञ, अतपज्ञ का बहुज्ञ, ये अतपज्ञ है, ओके, अधम का उत्तम, अर्जन का वर्जन, अनागत का विगत, और अभिज्ञ का अनविज्ञ, अग्र का पश्च, तो ये सबको पता है। चलिए और देखते हैं कुछ बढ़िया शब्द विलोम के।
ओके, अस्त का उदय सभी को पता रहता है। अपसरण का अभिसरण, अपसरण का अभिसरण, अपसरण मतलब होता है फैलना और अभिसरण मतलब होता है सिकुड़ना, ठीक है। अस्त्रीकरण का निशस्त्रीकरण, आगत का अनागत भी होता है और विगत भी होता है, याद रखिए, आगत का अनागत भी होता है, विगत भी होता है। आयात का निर्यात, आकर्षण का विकर्षण भी होता है, प्रतिकर्षण भी होता है। आपत्ति का संपत्ति, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपत्ति का vilom shabd संपत्ति, अकंपित का निष्कंपित, यस कुछ बोलना चाहते हैं? अकंपित का vilom shabd निष्कंपित, आकृष्ट का विकृष्ट, आकृष्ट का vilom shabd है विकृष्ट, ठीक है ना, और उत्कृष्ट का निकृष्ट होता है, याद रखिएगा, आकृष्ट का विकृष्ट होता है, उत्कृष्ट का निकृष्ट होता है। आविर्भाव का तिरोभाव, आविर्भाव का जो होता है वो होता है तिरोभाव। <clears throat> ओके, आविर्भाव का जो है वो तिरोभाव है। देन आगामी का होता है विगत, आगामी का होता है विगत, आगामी मतलब आने वाला, विगत मतलब जो बीत चुका है। ओके, ये आघात का होता है अनाघात, आरोहण का अवरोहण, आकांक्षा का अनाकांक्षा, आधुनिक का प्राचीन, आधुनिक का प्राचीन, आध्यात्मिक का भौतिक, आवाहन का विसर्जन, आशीर्वाद का अभिशाप, आशीर्वाद का अभिशाप, आरोह का अवरोह, आख्यात का अनाख्यात, इंपॉर्टेंट, आख्यात का अनाख्यात, आत्मसंशय का आत्मविश्वास, ये नया शब्द है। आर्द्र यानी कि ह्यूमिड गीला और शुष्क यानी कि सूखा, आवृत का अनावृत, इष्ट का अनिष्ट, इहलोक का परलोक, उपकार का अपकार भी होता है और अनुपकार भी दिया है, तो यहाँ पे अपकार भी लिख लें, उपकार का अपकार भी हुआ करता है। ओके, उन्मीलन का निमीलन इंपॉर्टेंट है ये, उन्मीलन का निमीलन, उपसर्ग का परसर्ग, उपसर्ग का किसी ने प्रत्यय बताया था, उपसर्ग का होता है परसर्ग, इंपॉर्टेंट। उत्थान का पतन, उन्मूलन का रोपण, देखिए उन्मीलन का क्या है, निमीलन है, और उन्मूलन का रोपण है, तो दोनों अलग अलग चीज हैं, उन्मीलन का निमीलन और उन्मूलन का रोपण, उपचार का अपचार, उपचार करना अपचार करना दोनों अलग अलग चीज हैं। ऊपरी और ये अधः, अधः, ऊपरी और अधः, ये भी याद कर लीजिए, ऊपरी का अधः, उपमेय का अनुपमेय, उदयाचल का अस्ताचल, एक का अनेक, ऐश्वर्य का अनैश्वर्य, ऋतु का अनऋतु, ओके, और ऋतु का अनऋतु, और ऋजु का वक्र, आसक्त का अनासक्त, आहूत का अनाहूत, ठीक ना, आरूढ़ का अनारूढ़, ये हो गया। देन इसके बाद ईश का अनीश, ईश्वर का अनीश्वर, उपयोग का अनुपयोग, उत्कर्ष का अपकर्ष, उन्मुख का विमुख, उग्र का सौम्य, उद्दांत का अनुदांत, एकत्र का विकीर्ण, ऋणात्मक का धनात्मक, कनिष्ठ का ज्येष्ठ कह लो या वरिष्ठ कह लो, कपटी का निष्कपट, कंटकित का अकंटकित, कुलदीपक, कुलदीप का कुलघाती, कृतज्ञ का कृतघ्न, करुण का निष्ठुर, कर्कश का कोमल, करुण का निष्ठुर होता है, ओके, और करुण यानी कि जिसको दया आती है उसका निष्ठुर उल्टा, कर्कश का कोमल, कृत्रिम का प्राकृत या अकृत्रिम, कटु का मधुर, कलुष का निष्कलुष, कर्मंड का अकर्मंड, कुकृत्य का सुकृत्य, खाद्य का अखाद्य, खास का आम, ग्राह का तज्य, गस्त का मुक्त, ओके याद रखिए, गस्त का मुक्त, गहन का विरल, गणतंत्र का एकतंत्र और गुण का दोष। तो ये हमारे जितने इस चैप्टर में थे जो हमारे एग्ज़ाम में आए जा चुके हैं उनके हमने यहाँ पर पढ़ लिए। <clears throat> हमने यहाँ पर इसके आ, सभी के क्वेश्चन आंसर, क्वेश्चन अब आंसर हमें करने हैं, तो एक मिनट के बाद हम इसको क्वेश्चन आंसर भी करेंगे। आ गए हैं हमारे पास ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, वस्तुनिष्ठ प्रश्न। अब आपको बताना है कि निम्न में से प्रत्येक का विलोम कौन सा है। तो अच्छा का क्या होगा? अच्छा का वेरी सिंपल, बुरा हो जाएगा। अर्पण का क्या होगा बताइए?
ग्रहण।
अर्पण का ग्रहण हो जाएगा, बिल्कुल सही। अंत का क्या होगा? प्रारंभ, प्रारंभ होगा। अंत का शुरू नहीं होता है, अंत का प्रारंभ होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अंतरंग, अंतरंग मतलब अंदर का, ओके। अंतरंग का vilom shabd बताइए क्या होता है? अंतरंग का, अंतरंग का होता है बहिरंग, ठीक है ना। अभिज्ञ का बताइए, अभिज्ञ का, अभिज्ञ का, अभिज्ञ का बिल्कुल सही, अभिज्ञ का अनभिज्ञ।
अनभिज्ञ अनभिज्ञ
अथ का क्या होता है? अथ का इति, बिल्कुल सही है, अथ का इति, ठीक है ना, अर्थ का इति होता है।
इति।
अवनी का क्या होता है? अवनी आसमान, अंबर, आकाश, नभ। अवनी का मतलब क्या होता है? अवनी का मतलब होता है धरती। तो अवनी का उल्टा बताइए क्या होगा?
आकाश।
अवनी का मतलब धरती हुआ करता है, तो इसका क्या होगा? अंबर। सबने समझ गए ना? धरती का आसमान भी सही है वैसे, आकाश भी सही है, अंबर भी सही है। तो ये देखा जाए तो चारों ही सही है, क्योंकि अवनी का मतलब होता है धरती, और धरती का अंबर, हालाँकि गानों में धरती अंबर यूज होता है तो धरती का अंबर चल जाएगा। अगम, ओके, अगम का बताइए, क्वेश्चन नंबर आठ है, क्वेश्चन नंबर आठ का अगम, अगम का बताइए, सरल, साधारण, सहल या सुगम, बताइए अगम का क्या होता है, क्या कहेंगे?
अगम का होता है सुगम। अगम का जो होगा क्या होगा?
सुगम।
सुगम। अगम का सुगम। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन है, अत्यधिक का क्या होगा विलोम? अत्यधिक, अत्यधिक मतलब जरूरत से ज्यादा, और इसका उल्टा होगा जरूरत से भी कम, स्व स्वल्प। ओके, अत्यधिक का उल्टा क्या होगा?
सरल।
स्वल्प। क्वेश्चन नंबर टेंथ, आशा का क्या हो जाएगा बताइए? क्वेश्चन नंबर टेंथ, आशा का बताइए। आशा का वेरी सिंपल, निराशा। आशा का निराशा। अवनत का क्या होगा? अवनत का उन्नत, अवनत का उन्नत।
उन्नत।
अपेक्षा का क्या होगा? अपेक्षा का उपेक्षा, अपेक्षा का उपेक्षा।
उपेक्षा।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन, अमावस्या का क्या होगा? पूर्णिमा। अमावस्या मतलब अंधेरी रात और पूर्णिमा मतलब, मतलब जगमग रात। ओके, अमर का क्या होगा? अमर मतलब जो मर ना सके, है ना? तो अमर का मतलब क्या होगा? जो मर ना सके, अमर, और अमर का होता है मर्त, यानी कि जो मर जाए। अपकार का क्या होगा? अपकार का होगा उपकार, अपकार का उपकार, ठीक है ना।
का
अगला क्वेश्चन देखते हैं, देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आ चुका है अब हमारे पास। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखिए, अज्ञ का क्या होता है?
विज्ञ।
विज्ञ होता है अज्ञ का। देन होता है इसके बाद आत्मा। आत्मा का बताइए क्या होगा? सत्रहवां क्वेश्चन आत्मा का।
परमात्मा।
आत्मा का बिल्कुल सही, बी ऑप्शन परमात्मा। क्रय का क्या होगा? क्रय मतलब खरीदना और विक्रय मतलब बेचना, तो क्रय का हो गया विक्रय। कड़वा का vilom shabd बताइए, कड़वा नाइनटीन क्वेश्चन, कड़वा का vilom shabd बताइए।
मीठा।
कड़वा का होता है मीठा, बिल्कुल सही, कड़वा का vilom shabd मीठा होता है। बहुत से लोग समझते हैं कि मीठा का खट्टा होता है, जी ऐसा नहीं होता है, मीठा का vilom shabd खट्टा नहीं होता, मीठा का vilom shabd कड़वा होता है। ओके, तो यस, मीठा का vilom shabd कड़वा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे आ जाइए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी बताइए, करुण का vilom shabd क्या होता है? अभी भी पढ़ा है निष्ठुर, करुण का vilom shabd निष्ठुर।
निष्ठुर।
उत्थान का vilom shabd बताइए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, उत्थान। उत्थान का होगा पतन, उत्थान का पतन।
पतन।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, उचित का बताइए, उचित का अनुचित, बहुत सरल है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, सुलभ का बताइए, सुलभ का दुर्लभ, बिल्कुल सही।
दुर्लभ।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, उदार का बताइए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, उदार का बताइए। उदार का होता है अनुदार, उदार का मतलब अनुदार, उदार मतलब जो एक तरीके से दयालु होता है, दूसरे की मदद कर देता है, यहाँ पे उदार का होता है अनुदार, ठीक है ना।
अनुदान।
और बताइए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, एक का क्या होगा?
अनेक।
अनेक हो जाएगा। कुरूप का क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, कुरूप का क्या हो जाएगा? कुरूप मतलब गंदा भद्दा दिखने वाला, कुरूप का उल्टा होता है सुरूप। कठिन का क्या होता है जी? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, कठिन का सरल, ओके।
सरल।
फिर कायर का क्या होता है? कायर, कायर यानी जो डरपोक भाग देता है, कायर का उल्टा क्या होगा बताइए सोच के।
हम्म,
साह
कायर जो होता है, अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा डाउट लग रहा है, कायर का निर्भय और साहसी में प्रॉब्लम है। ओके, भय शून्य तो कुछ होता नहीं है, निशंक भी कुछ होता नहीं है, तो कायर यानी कि जो परिस्थितियों से डर के भाग जाए और जो परिस्थितियों से लड़े साहसी होता है। ओके, और कायर जो डरता है और निर्भय मतलब जो डरता नहीं है, तो दोनों चीज़ें हो सकती हैं, परंतु आशा शीट में इसका आंसर दिया गया है निर्भय। ओके, कायर का क्या दिया गया है? निर्भय दिया गया है। हम्म, परंतु मुझे यहाँ पे साहसी भी लग रहा है। हम्म, कायर का साहसी भी हो सकता है। 28 का बी बताया गया है आंसर शीट में। चलिए क्वेश्चन नंबर 29 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 29, कटु, कटु का क्या होता है बताइए? मधुर। कटु का क्या होता है? मधुर। कटु वचन, मधुर वचन सुना होगा आपने। कनिष्ठ का मतलब क्या होता है? कनिष्ठ का विलोम बताइए। कनिष्ठ मतलब छोटा और कनिष्ठ का उल्टा वरिष्ठ है ना, तीसवें का बी। क्वेश्चन नंबर 31, कंटक, कंटक यानी कांटा, कांटे का उल्टा क्या होता है भाई? फूल भी होता है, फूल, फूल तो कुछ होता नहीं है, सुमन भी होता है मगर पुष्प, मगर कंटक जिस भाषा में है, तत्सम भाषा में है, तो इसका भी जो है <clears throat> ये पुष्प होता है। ओके ओके, अगला है खल। अगला है क्वेश्चन नंबर 32, क्वेश्चन है खल। खल का विलोम बताइए। खल मतलब गंदा आदमी है ना, और खल का उल्टा होता है सज्जन। सज्जन यानी कि जो सतजन होते हैं, अच्छे लोग होते हैं, वो सज्जन हुआ करता है। Then इसके बाद है गत। क्वेश्चन नंबर 33 है गत। क्वेश्चन नंबर 33 गत का बताइए, गत का होगा आगत। फिर अगला क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 33 के बाद 34 है क्वेश्चन त्याग, तो त्याग का क्या हो जाएगा? ग्रहण। क्वेश्चन नंबर 35 ताप। क्वेश्चन नंबर 35 है ताप, तो ताप का उल्टा क्या होगा बताइए? शीत। ताप मतलब गर्म होता है और शीत मतलब ठंडा होता है, तो ताप का होगा शीत। ओके, सर्दी का गर्मी हो जाएगा मगर ताप का शीत होगा, ये याद रखिएगा। दिन का क्या हो जाएगा भाई बताइए, तो बहुत ही सिंपल है, दिन का रात्रि हो जाएगा, है ना। अच्छा रात्रि भी है, निशी कुछ होता नहीं है।
ऋषि
ओके, निशा लिखा है और रात लिखा हुआ है, तो अब यहाँ पर ऐसे जाएगा जैसे अपन वर्ड यूज करते हैं दिन रात, रात दिन, है ना, तो दिन का रात ही बनेगा, रात्रि होता तो है मगर यहाँ पे वो जो समास वाले शब्द यूज होते हैं दिन रात, समझ गए ना, तो इसलिए उस तरीके से यूज होगा, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 37 बताइए, छूत का क्या होगा? अछूत, ठीक है ना। छाया का क्या होगा बताइए, छाया का। क्वेश्चन नंबर 38 है, छाया का क्या होगा? धूप, बिल्कुल सही, कहते हैं ना धूप छांव, जिंदगी में कहीं धूप है तो कहीं छांव है, यस, तो इसलिए रात दिन धूप छांव, है ना, तो इनके इस तरीके से चला करते हैं। चलिए जड़, जड़ मतलब जिसका दिमाग काम ना करे या जो एक तरीके से स्थिर हो, दिमाग काम तो खैर अलग बात हो गई, जो स्थिर है, जो अपनी जगह से हिले ना, जो बिल्कुल जिसके अंदर सांस ना हो, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं नॉन लिविंग, क्या बोलते हैं?
नॉन लिविंग थिंग्स
नॉन लिविंग को बोलते हैं जड़। तो जड़ का उल्टा हो जाएगा लिविंग, है ना, तो जड़ का उल्टा होगा चेतन, क्या होगा?
चेतन।
चेतन। तो 39 का ए। अगला है जन्म, जन्म का बताइए, है ना? जीवन और मरण प्रभु के हाथ में है, तो जन्म और मरण, ओके, किसके हाथ में है?
मरण।
प्रभु के हाथ में है। तो ये हमारे हो गए कौन से शब्द?
vilom shabd.
vilom shabd यहाँ पे हमारे पूरे हो जाते हैं।